Traders, welcome to the weekly analysis video. Make sure करो ये वीडियो आप पूरा एंड तक देखो, बिकॉज अगर आपने ये वीडियो ओपन किया मतलब आप एनालिसिस देखने के लिए, लर्निंग के लिए इस वीडियो को ओपन करते हो। लेकिन कुछ लोग काफ़ी डिस्ट्रैक्टेड होते हैं, दस सेकेंड, बीस सेकेंड, तीस सेकेंड देख के अगली वीडियो पे स्विच होंगे। सो, मैं चाहता हूँ आप हंड्रेड परसेंट फोकस करो, हेडफोन्स पहनो, नोट्स बनाओ इसके, अपने चार्ट्स पे सेम लेवल्स ड्रॉ करो, इसको आने वाले दिनों तक ट्रैक करो, बिकॉज इन वीडियोस पे काफ़ी एफर्ट्स लगते हैं बनाने के लिए, लेवल्स बनाने के लिए, व्यू देने के लिए। एंड अगर आप थोड़ा एफर्ट्स डालो तो ये व्यू आपको बहुत सारे डॉलर्स भी बना के दे सकता है। तो चलो वीडियो में आगे बढ़ते हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मेक श्योर करना आप हमारे टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लो, बिकॉज यहाँ पर मैं daily market updates and bitcoin के लेवल, गोल्ड के लेवल, इंट्राडे बेसिस पे मैं अपडेट करते रहता हूँ। So you will get all my updates about live stream and trades on my Telegram channel, link is in description, so make sure you join it. अब वीडियो में आगे बढ़ते हैं। So if you see four hour में गोल्ड के अंदर there is a very strong resistance level. अब ये जो रेजिस्टेंस लेवल है दिस इज ऑन 2530। ये जो रेजिस्टेंस आप देख रहे हो 2530, इसको बार बार मार्केट one two three four five six six times यहाँ पे टेस्ट कर चुका है एंड मार्केट इसको रिस्पेक्ट कर रहा है। But I think it's just matter of time कि इसको ब्रेक कर दे, बिकॉज मैं आपको एक साइकोलॉजी में समझाता हूँ। अगर मार्केट को उस रेजिस्टेंस को रिस्पेक्ट करना है, it will always fall. See this, respect किया गिरा, रिस्पेक्ट किया गिरा। बट अगर मार्केट को उस लेवल को रिस्पेक्ट नहीं करना है तो मार्केट सिंपली क्या करेगा, ये करेगा सस्टेन। रिस्पेक्ट किया फर्स्ट टाइम नो डाउट, लेकिन सस्टेन कर रहा है। दिस शोज कि ये बस लिक्विडिटी इकट्ठा कर रहा है सेलर्स की, ताकि जब अगला ब्रेकआउट आए इट विल मेक श्योर कि ये एटलीस्ट 2600 तक जाए। सो, मैं इस ब्रेकआउट को काफ़ी एंटिसिपेट कर रहा हूँ और काफ़ी इम्पोर्टेंट है। एंड ऐसा अपॉर्चुनिटी आपको कहीं नहीं मिलेगा कि आपको मार्केट टाइम दे, प्रिपेयर होने दे एंड प्रॉपर ब्रेकआउट दे। फोर आवर का है, पूरा अगस्त हाफ कंसोलिडेट हो चुका है, सितंबर हाफ कंसोलिडेट हो चुका है, एक महीने का कंसोलिडेशन है। Honestly for selling I am not interested, because मुझे लगता है देखो जैसे मार्केट नीचे आएगा ये तो ये लेवल तो हो गई सपोर्ट की, उसके बाद तुरंत ये काफ़ी स्ट्रॉन्ग सपोर्ट जोन है, उसके बाद तुरंत ये जो स्विंग्स है हर उस स्विंग पे मार्केट रिएक्ट करेगा, रिजेक्शन लेगा, रिएक्ट करेगा, रिजेक्शन लेगा, अनटिल एंड अनलेस कोई न्यूज़ नहीं है तभी पूरे लेवल ब्रेक करेगा। बट क्या होगा, जैसे ही गिरा सपोर्ट लेगा, फिर थोड़ा कंसोलिडेट ब्रेकडाउन फिर सपोर्ट लेगा, फिर थोड़ा कंसोलिडेट ब्रेकडाउन फिर सपोर्ट लेगा, फिर कंसोलिडेट ब्रेकडाउन। तो यहाँ पे मतलब अगर सेलिंग तरफ जाता भी है तो फिर इंट्राडे लेवल पे 15 मिनट्स पे वो 40 पिप्स, 50 पिप्स, 30 पिप्स वाले ट्रेड मैनेज किए जा सकते हैं। बट अगर आपको you know account ऐसा डबल करना है या अकाउंट उतने लेवल का ग्रो करना है, उसके लिए आपको ये जो ब्रेकआउट है उसका वेट करना पड़ेगा और इस ब्रेकआउट को कैप्चर करना पड़ेगा, बिकॉज इतने अच्छा 4 आवर पे सेटअप बहुत रेयर बनता है। अगर लास्ट टाइम कभी अगर आप देख सकते हो ऐसा एक महीने का अगर कंसोलिडेशन बना होगा तो चेक करना कि उसके बाद का ब्रेकआउट कितना बड़ा था। लिटरली आप बोल सकते हो कि अगर टू हंड्रेड हंड्रेड पॉइंट्स का मूव है, इसको पिप समझ नहीं आता, पॉइंट्स मतलब कैसे कि अगर 2420 पे है गोल्ड तो 2520 पे चला गया, ऐसे यानी एक, एक पॉइंट दस पिप का होता है, तो वैसे समझ लो 100 पॉइंट्स ये मूव किए। सो मेक श्योर करना you draw this level and आप पूरे टाइम यहाँ पे अलर्ट लगा के बैठे रहो। सो गोल्ड का तो हम डिटेल्ड एनालिसिस हो गया। एज ऑफ नाउ मंडे को अगर हम बात करें कल के लिए तो कोई खास सेटअप नहीं है। uh, मैं चाहूँगा कि मंडे को एटलीस्ट ये थोड़ा गिरे, uh, 2500 के नीचे क्लोजिंग दे चुका है, थोड़ा गिरे ताकि यहाँ से सपोर्ट मिले हमें एंड uh, एक लॉन्ग पोजीशन हम फिर से एक्टिवेट कर पाए। अगेन अगर आपको forex ट्रेड करना है, अकाउंट ओपन करने की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगी। सो, इसके साथ साथ आपको फ्री forex कोर्स भी मिल रहा है। अब इसके बाद अगर हम बात करेंगे, जल्दी से जाओ अकाउंट ओपन कर लो। इसके बाद अगर हम बात कर ले यूरो यूएसडी, यूरो यूएसडी की अगर बात करें तो 4 आवर पे हमने लास्ट वीक एनालाइज किया था कि फिबोनाची लेवल है, 50% रिट्रेसमेंट टेस्ट और ये सब रिस्पेक्ट किया भी इस जोन से, इन जगह से बाइंग भी आई अच्छी। बट you know ये जो अभी फ्राइडे को जो नॉन फार्म पेरोल का कैंडल बना, उससे क्या हुआ पता है, पूरा प्राइस एक्शन बिगड़ गया। बिकॉज ये नॉन फार्म पेरोल के कैंडल के बाद जो डोजी कैंडल बनी है उसने क्या किया, जितने बायर्स थे उनका कहीं ना कहीं टारगेट काइंड ऑफ हिट करवा दिया, आ, कित, कितने लोगों का एसएल हिट करवा दिया। मतलब बेसिकली जब मार्केट एक शॉर्ट ड्यूरेशन में बहुत बड़ा मूव करता है, you know क्या होता है, साइडवेज। सो मुझे एज ऑफ नाउ ऐसा लग रहा है कि मंडे को हमें इसमें साइडवेज देखने मिलेगा, कोई खास प्राइस एक्शन नहीं दिख रहा है। बिकॉज ये देखो, अगर ये स्विंग मार्क करूँगा, 4 आवर का डोजी कैंडल है, ये दो जोन इसके बीच में कहीं ना कहीं साइडवेज होता हुआ दिख रहा है मुझे। सो स्टिल अगर मे बी हम क्या ट्रेड कर सकते हैं, अगर ये सपोर्ट पे आ जाए so then we can plan a buying trade. थोड़ा 1 आवर 15 मिनट पे जाके यहाँ से we can plan a buying trade, तो काइंड ऑफ डब्ल्यू बन जाए। But still very high probability setup नहीं है जैसा गोल्ड में हमें दिख रहा था। उसके बाद अगर हम बात करें Gbp की, GBP USD, this looks very good because again इसने भी सेटअप सेम बनाया जैसे यूरो यूएसडी ने बनाया था, बट यहाँ पे फिबोनाची का अच्छा रिट्रेसमेंट भी लिया है। एंड सेकंड चीज़ है ना, ये बाइंग लेवल पे फोर आवर के बाइंग लेवल पे लास्ट टाइम इसी जगह से इसी जगह से वुड सी मार्केट ने अच्छा बाउंस दिया था, अच्छा बाउंस दिया था। अब ये उसी जोन पे आ चुका है। अगर हम इसको क्लियरली ड्रॉ करें तो ऐसा कुछ बन रहा है। सो हम क्या कर सकते हैं कि again supply demand zone trade कर सकते हैं। यहाँ पे जोन बना सकते हैं ये डिमांड जोन, एंड यहाँ पे we can plan a buying position in this zone. यहाँ पे अगर एक छोटा सा स्टॉप लॉस लगा के if you go for a swing trade with this target, I think Monday को थोड़ा बेरिश खुल के इधर से बाइंग की लेवल ट्रिगर करेगा। जस्ट लास्ट टाइम का बिहेवियर ऑब्जर्व करना एंड फिर उस टाइम इस टाइम भी आपको क्या एक्सपेक्टेशन रखना है, थोड़ा स्मॉलर टाइम फ्रेम पे जाके लेवल्स ऊपर नीचे करके थोड़ा S L and entry you can manage और उसका रिस्क रिवॉर्ड बेटर कर सकते हो। उसके बाद U S D J P Y, you know इन सब के आप लेवल्स मार्क करके रखो एंड एनालाइज करो कि क्या हुआ, जो ट्रेड्स है उसका रिजल्ट क्या आया, लास्ट वीक क्या uh, ये था, लास्ट वीक के सारे एनालिसिस वीडियो है। तो आप ऐसे ही स्टडी uh, बढ़ेगी, ऐसे ही ट्रेड्स आपके इम्प्रूव होंगे बाय प्रैक्टिसिंग। अगेन अगर हम बात करें तो this U S D J P Y four hour, इसने भी बहुत अच्छे फोर आवर के सपोर्ट पे एक रिस्पेक्ट कर रहा है। बट अगर देखा जाए ना, ट्रेंड बेरिश है। मैंने लास्ट वीक जो है बाइंग का ट्रेड दिया था, ऐसा डब्ल्यू बना रहा था, बट ये काइंड ऑफ डब्ल्यू फेल हो चुका है ना, ये ट्रेड बेरिश जा रहा है। But you know what I feel, अगर यहाँ पे it's a support right, but अगर ये ट्रेंड लाइन पे सेलर को ट्रैप करे करे मार्केट ऐसा कुछ इस जोन में एसएल खाए एंड फिर एक अपमूव आए एंड then एक सेलिंग का ट्रेड है। मतलब you know इसको कैसे इजी वे में समझाता हूँ मैं। अब देखो यहाँ पे एक बहुत ऐसा सपोर्ट जोन था जहाँ से बहुत शार्प अप मूव आया मार्केट में, राइट। अब क्योंकि ये ट्रेंड लाइन टूटी है, मार्केट में पूरी लिक्विडिटी है, मार्केट फिर सपोर्ट पे, तो बायर्स को ये इनवाइट करेगा, बट I don't think ये ज़्यादा ऊपर जा पाएगा, ये ब्रेकडाउन देने की तरफ, मोस्टली ब्रेकडाउन की तरफ जाएगा। बस मैं यहाँ पे थोड़ा नो ट्रेडिंग जोन कंसिडर करूँगा, बिकॉज यहाँ पे मुझे कन्फ्यूजन ये है कि अगर ये सपोर्ट हटाते हैं तो this is proper liquidity trade. अगर आप देखो दिस इज़ प्रॉपर सेलर्स की यहाँ पे लिक्विडिटी आ चुकी है एंड यहाँ पे बायर्स को इन्विटेशन है। तो ये जो जोन है मेरे लिए एक कन्फ्यूजन जोन है कि मार्केट एसएल पहले किसका खाएगा, बट यहाँ पे फॉर श्योर बाइंग के लिए मैं इंटरेस्टेड अभी तो नहीं हूँ अनटिल एंड अनलेस ये इस ब्रेकडाउन के ऊपर वापस चले जाए तो ही मैं कंसिडर करूँगा एक रिवर्सल को। लेकिन जब तक इसके नीचे है I will plan a selling trade. अगर ये ब्रेक कर गया वेरी गुड, यूएसडी जेपीवाई बहुत बेरिश ट्रेंड में बहुत अच्छा ट्रेड यहाँ पे मिल सकता है। मैं थोड़ा स्लो एंड डिटेल्ड में दे रहा हूँ ताकि you know उसके साथ साथ आपकी लर्निंग भी हो सके एंड थोड़ा आप भी लेवल्स को समझ पाओ, लॉजिक को समझ पाओ। उसके बाद फोर आवर पे यू एस थर्टी देखेंगे। यू एस थर्टी है ना बेरिश ट्रेंड में जा चुका है। यू एस थर्टी में रिसेंट कुछ दिनों से टू ट्रिलियन डॉलर से ज़्यादा मार्केट कैप वाइप हो चुका है। एंड इसका जो अगर लॉजिक देखोगे तो सिंपल ब्रेकडाउन है एंड उसके बाद लोअर लो लोअर लो, और ऐसा नहीं कि ये ट्रेड लिए जा सकते थे, तो बहुत वॉलेटिलिटी थी। बिकॉज देखो अगर आप यहाँ पे शॉर्ट करते एस एल इट, अगर यहाँ पे शॉर्ट करते हो सकता है ये प्रॉफिट मिलता, बट देन ये जो फ्राइडे को नॉन फार्म पेरोल आया देखो कहाँ तक कैंडल बनी। तो ये जो सेलिंग भी आई बहुत वॉलेटिलिटी दे दे कर आई, बहुत up moves, random up moves देख सकते हो, ये अप मूव, ये अप मूव, तो काफ़ी मुश्किल थे ये ट्रेड्स लेने। बट ये एश्योर्ड है कि थोड़ा जो ट्रेंड है मुझे लग रहा है डाउन ट्रेंड की तरफ शिफ्ट हो चुका है। एंड अगर हम डाउन ट्रेंड की तरफ शिफ्ट हुआ है एंड अगर हम सेलिंग के ट्रेड्स पकड़े ऑन लोअर हाइज तो ज़्यादा बेटर है। तो लोअर हाई मतलब कब, जब यहाँ पे किसी का ना किसी का स्टॉप लॉस हंट हिट हिट होने वाला है, हम उस टाइम पे जो ट्रेड्स है उसको शॉर्ट करेंगे। सो यू एस थर्टी जब भी आपको एक अच्छा सा पुल बैक दिए सेलिंग के ट्रेंड की तरफ चले जाएंगे। उसके बाद U S D CAD, U S D CAD की बात करते हैं। अब देखो क्रिप्टो का मैं एनालिसिस टेलीग्राम पे डालने वाला हूँ, यहाँ पे इस इसलिए टेलीग्राम ज्वाइन करना, यहाँ पे अपन ओनली forex की बात करेंगे, ठीक है। उसके बाद यू एस डी कैड की अगर व्यू देखेंगे तो यू एस डी कैड काफ़ी सेलिंग ट्रेंड में था, लेकिन ये सिक्स पी एम को फ्राइडे को जो अनएम्प्लॉयमेंट क्लेम्स था उसके ऐसे यू एस डी कैड में एक अच्छा सा अपमूव आया, बट डजेंट लुक लाइक कि कुछ ट्रेड बन रहा है। बट हाँ, लिक्विडिटी में है, ट्रेंड लाइन ब्रेकआउट है। uh, मेरे लिए वेट एंड वॉच रहेगा बिकॉज ये ऐसा नहीं, मुझे नहीं लगता कि डब्ल्यू बना के तुरंत रैली कर देगा, ये थोड़ा ट्रैप कर सकता है। ये लिक्विडिटी जोन है, यहाँ पे थोड़ी एस एल हंटिंग हो सकती है। ये अभी स्विंग ब्रेक किया है, डब्ल्यू ब्रेक किया है, थोड़ा ऑब्जर्व करते हैं। आई थिंक मोस्टली नीचे जाना चाहिए, बट अगर ये नीचे जाके ऊपर आता है, ब्लैक बॉक्स बनाता है, देन आई एम बुलिश, फिर हम मान लेंगे कि इसका ट्रेंड चेंज हो रहा है। Last pair Australian Australian dollar देखते हैं, sorry US dollar versus Swiss francs. यहाँ पे लास्ट टाइम भी अपन ने बाइंग का व्यू रखा था, ट्रेंड लाइन ब्रेकआउट हुई थी काफ़ी, बट अगेन ये फ्राइडे को जो सिक्स पी एम की जो कैंडल बनी है, जो एक, एक, एकदम बड़ी डोजी कैंडल बनी है, जो कन्फ्यूजन क्रिएट कर रही है, उसके बाद हमें जो ट्रेड है मुझे लगता है U S D C H F इस वीक अवॉइड करना चाहिए, क्योंकि बहुत बड़ा कंसोलिडेशन हो सकता है या बहुत बड़ी डोजी है। बट अगर मंडे ट्यूसडे को ये निकले ट्रेड, अगर यहाँ से सपोर्ट लेके निकले, अगर बाइंग अच्छी दिखे, तो फिर सिंपली सप्लाई एंड डिमांड को ट्रेड किया जा सकता है, सिंपली सप्लाई एंड डिमांड को ट्रेड किया जा सकता है। स्टिल फिर मंडे को थोड़ा साइडवेज रह सकता है, बट ट्यूसडे को हमें अच्छा बाइंग, अच्छा सेलिंग, अच्छी बाइंग, अच्छी सेलिंग, ये कंसोलिडेशन मिल सकता है, क्योंकि ऑलरेडी मार्केट काफ़ी ट्रेंड कर चुका है U S D C H F का, तो ट्रेंड के बाद थोड़ा वॉलेटिलिटी साइडवेज में हमें इसके अंदर देखने मिल सकता है। And last pair Australian US dollar four hour.
फोर आवर पे अगर हम जाकर देखते हैं, अगेन लास्ट वीक भी हमने इसका बाइंग ट्रेड लिया था, लॉजिक ये यूज़ किया था कि pull back up move, liquidity pull back up move, buying I, but beach target one के बाद ये ट्रेंड जो है इसका शिफ्ट हो गया। अब ये जो ट्रेंड है बेरिश ट्रेंड हो चुका है, लोअर लो फॉर्म करना हो चुका है। अब देखो फोर आवर पे यहाँ पर हेड एंड शोल्डर बन रहा है एंड ब्रेकडाउन अभी है। आई डोंट वांट कि आप तुरंत यहाँ पे सेल करो, बट अगर यहाँ पर मार्केट लिक्विडिटी लेने आएगा एंड एक ब्लैक बॉक्स सेटअप अगर बनाता है तो हमें ये ऑस्ट्रेलियन डॉलर इस हफ्ते बहुत अच्छी सेलिंग की तरफ मिल सकता है। बट अगर ये ब्रेक ब्रेकडाउन देकर फेल हो जाता है एंड हायर हाई बनाना चालू करता है तो एक ऐसा ट्रेंड लाइन बनाकर हम लॉन्ग की तरफ चले जाएंगे, राइट। सो आपको ब्लैक बॉक्स वर्सेस जो फेक ब्रेकआउट है उसका डिफरेंस पता है, मैंने उस पर ऑलरेडी वीडियो बनाया, लेकिन बहुत अच्छे लेवल पे, बहुत अच्छे सेटअप पे जस्ट आइडेंटिफाई करना है ब्लैक बॉक्स है तो सेलिंग का, एंड अगर फेक ब्रेकआउट बनाकर हायर हाई बनाता है तो मार्केट अप ट्रेंड चला जाएगा। तो आई होप इतना ही वीडियो है, आ, मैंने पूरा डिटेल में डीप में आपको समझा दिया है, सारे लेवल समझा दिए। ज़रूर वीडियो को लाइक करना, कमेंट करके बताना कि आपको ये एनालिसिस हेल्प कर रहा है, ताकि मैं और वीडियोस आपके लिए डाल सकूँ। That's it guys, thank you so much.